ड्रोन कैमरों से रखी जा रही दूर तक नजर पुंच सहर के चौक चौराओं पर सीजी टीवी भी लगाए नियंदर रेखा से सटे छित्रों में नाके लगा कर हो रही लोगों की जाच कस्मीर में शुरू होने वाली जी ट्वंटी सम्मिलन को लेकर पुंच जिले में सुरक्षा वेवस्ता कड़ी की गई है इसकी चलते सुरक्षा बलों द्वारा विभिन शेत्रों में ड्रोन कैमरों से नजर रखी जा रही है वहीं पुंच नगर में चौक चौराहों पर सीसी टीवी भी लगाए गए हैं जिन पर 24 घंटे हर आने जाने वाले पर सुरक्षा बलों की नजर है इसकी रिकॉर्डिंग भी की जा रही है जी ट्वंटी सम्मिलन को लेकर रईवार को भी एक तरफ जहां जम्मु पुंच राष्टी राजमार के साथ मुक सड़गों पर एसो जी पुलिस सेना और सी आर पी एफ ने विसेश नाके लगा कर आने जाने वालों के सामान और उनके पैचान पत्रों की जांच की इसके बाद यूने आगे बढ़ने की अनुमती दी थी गे वह दूसरी तरफ नियंतरण रेखा से सड़े शेत्रों में सुरक्षा बलों ने विसेश तलासी अभिहान चलाया इस दोरान सुरक्षा बलों ने ड्रोन कैमरों का प्रयोग किया ताकि वहनों के उपर एवं आसपास के शेत्र में दूर तक नजर रखी जा सके नगर की कई चोराहों पर सुरक्षा बलों के जवानों की तैनाती के साथ सीटीडी कट तैनाती के साथ सीटीवी भी स्थापित किये गए हैं गोरतलब है कि नियंतरण रेखा के उस पार मौझूद आतंकियों पाकिस्तानिक फूफी आईजनसी आईएसाई और सीमा के और मौझूद आतंकियों के समर्थ को द्वारा जीट्वेंटी में खलर डालने के मंसूमों को पूरा करने के लिए काम किया जा रहा है वह इस रक्षाबलों को भरोसा है कि वे आतंकियों कि नापा के रादों को सफल नहीं होने देंगे